Hello dear students, कैसे हैं आप लोग? Case studies की सीरीज के अंदर आए matrices के एक question को लेकर हम उसकी case study जो है वो discuss करते हैं और ये question ऐसा है जो आप junior classes में भी कर चुके हैं जब आप linear equation in two variables की बात करा करते थे और आप उसी question को matrices और उसकी एक case study के साथ हम करते हैं आए एक question पर enter करते हैं On her birthday, Seema decided to donate some money to children of an orphanage home If there were 8 children less, everyone would have got rupees 10 more यानि अगर 8 बच्चे कम हो जाते, तो जितने बच्चे भी बच जाते, उनको 10 रुपे जादा मिलते 10 रुपे नहीं, जितने भी रुपे मिलने थे, 10 रुपे add हो जाते हैं हर एक के donation में However, if there were 16 children more, everyone would have got rupees 10 less लेकिन अगर जितने चिल्डरन को Seema donate करना चाते हैं, अगर 16 children और हो जाते हैं तो हर चिल्डरन को, हर बच्चे को 10 रुपे, जितने भी रुपे मिल रहे थे, 10 रुपे कम मिलते Let the number of children be X, यानि examiner ने हमारे को खुद कह दिया कि number of children जो होंगे, उनको X मान लीजिए And the amount distributed or donated by Seema for one child, B rupees Y और एक बच्चे को जितने रुपे दिये गए, उसको Y मानिए तो आईए, ये इस case study को एक बार दुबारा से देख लेते हैं जल्दी से कि अगर 8 children कम होते, तो हर बच्चे को 10 रुपे, जितने भी रुपे मिल रहे थे उसमें 10 रुपे जादा मिलते, लेकिन अगर number of children बढ़ कर यानि जितने भी हैं, अगर उनमें 16 और add हो जाते तो फिर हर एक बच्चे को 10 रुपे कम मिलते अगर x है total number of kids या children और y वो amount है जो हर बच्चे को मिलेगा, तो बताएए, based on this information given above, answer the following questions. तो पहले question की तरह बढ़ते हैं, let the equations in terms of x and y are, ये a दिया हुआ है और ये उसका b part दिया हुआ है, मतलब एक एक pair में दिया हुआ है, मैं इसको दुबारा से लिख देता हूँ, 5x minus 4y is equal to 40, तो ये a part है, ये b part है, ये c part है और ये d part है, ध्यान से देखे, question को अगर मैं वापस यहां अगर 8 children कम होते, यानि x minus 8 अगर होता, तो हर एक को 10 रुपे जादा मिल जाते, और अभी कितने मिल रहे थे हर एक को, why, तो इसका मतलब ये हुआ, देखे, आपने junior classes में करा भी होगा, और अगर नहीं करा, तो ये अभी class 12 के लिए एक बहुत बहुत important question है, त्यान से देखे, अब अगर मैं इसको open करता हूं, तो ये हो जाएगा xy plus 10x minus 8y minus 80 is equal to xy, तो ये तो कड़ गया, और अगर मैं common यहाँ पर 2, तो ये हो जाएगा 5x minus 4y is equal to 40, तो एक equation तो ये हो गई, अब आगे बढ़ते हैं, फिर से दुबारा देखना पड़ेगा, however, if there were 16 kids, 16 children more, then everyone would have got rupees 10 less, यानि अगर 16 बच्चे जादा होते, तो फिर हर एक बच्चे को 10 रुपे, जितने मिल रहे हैं, उसमें से 10 रुपे, मैं बार बार ये बात बोल रहा हूं, कम मिलते हैं, तो देखे, ये दूसरी equation आ गई बच्चों, तो अब यहाँ थोड़ा confidence आप को मिल गया होगा, एक अच्चा question, ये देखे, cancel हो गया है, इसमें भी अगर मैं 2 common ले लूँ और minus भी common ले लूँ, तो मेरे पास आ जाएगा 5X minus 8Y is equal to minus 80, तो यहाँ देखते हैं, ऐसा कोई combination हमारे पास है, क्या कि, क्योंकि दोनो equations हमारे पास आ गई है, ये है second equation और ये है first equation, देख लेते हैं, ऐसा कोई answer हमारे पास है, क्या, यहाँ पर option A जो है, वो एक perfect option है, यही answer आएगा यहाँ, यह देखे, यह हो गया, अब आईए second question पर चलते हैं, which of the following matrix equations represent the information given above, अब clearly second part जो है, वो first part पर based है, तो सीधा-सीधा हमें बोला गया है, कि matrix model में इसको convert कर तो एक बार फिर से हम equations लिखते हैं, अगर already आपने लिखी हुई हैं, तो दुबारा से लिखने की जरूरत नहीं है, तो आपको मालूम है, सबसे पहले coefficient matrix बनेगा, जो की इन दोनो equations के variable के coefficient से बनेगा, फिर उसके बाद हम लोग x लिख लेते हैं, यानि unknowns x और y, और फिर b ल हो है, constant, और आपको मालूम है, ax is equal to b होता है, तो आप देखें, क्या equation बनने वाली है, क्या ये first है, first तो नहीं है, क्योंकि minus 8 होना चाहिए, क्या ये second है, second भी नहीं है, क्या ये third है, जी हाँ, third लग रहा है, यानि option c, यहाँ पर 3 दिया हुआ है, तो हम 3 लिखेंगे, option 3 जो है, वो एक perfect answer है, क्योंकि option 4 में यहाँ minus 4 होना चाहिए था, तो option 3 एक perfect answer है, लेकिन आपको मैं बता दूँ कि ये part 1 और part 2 बहुत connected है, अगर किसी ने part 1 गलत लिख दिया है, तो शायद part 2 भी उससे गलत हो जाएगा, अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं, third part में क्या कहा जा रहा है, the number of children who were given some money by SEMA, तो यहाँ पर x क्या है, number of children, यानि हम से कहा गया है, कि x की value निकाल लिए, तो आपके पास 2 method है, आप directly solve करकर भी x की value निकाल सकते हैं, या matrix model के थूँ भी x की value निकाले जा सकती है, यानि inverse find करकर, b से multiply करकर, यानि अगर x निकालना है मुझको, तो ह यू निकाल सकते हैं, a inverse into b, और यह हो जाएगा, one by determinant, a joint of a into b, लेकिन आप एक smart work कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर तो यह MCQ है, पूरी working नहीं भी show करनी, तो आप directly भी जैसे junior classes में solve करा करते थे, तो इन दोनों equations को solve करिए, और x या y जो भी पूछा गया है, वो निकाल दीजि जल्दी से 12th के method को ही करा देता हूँ, धान से देखे, determinant a के value हमने निकाली, minus 40 plus 20, यानि minus 20 आ रहा है, not equal to 0, unique solution would be possible, क्योंकि inverse निकल जाएगा, यह देखे, मैंने जितनी भी case studies करी है, यह आगे आप देखेंगे, तो उसमें सिरफ उसको MCQ नहीं माना है, उसको subjective question भी माना है, कि कल को अगर यह question as a subjective question आ जाए, तो फिर पूरी explanation क्या होगी, और साथ-साथ मैं बोलता भी हूँ, कि अगर यह MCQ है, तो यह working show करने की obviously जरूरत नहीं है, लेकिन अगर इसी के साथ-साथ यह long answer या very long answer में आएगा, तो क्या working करनी है, तो वो भी यह complete package की तरह हम आगे से देखे, 2 cross 2 है, adjoint का shortcut आपको मालम होगा, कि main diagonal को interchange कर दिया, और secondary diagonal के sign change कर दिया, यह देखे, यह adjoint निकलाया, तो x क्या निकल कर आएगा, a inverse into b, यानि minus 1 by 20, और हमने यहाँ adjoint की value put कर दी, और उसके बाद b यहाँ रख लिया 40 और 80, आईए जल्दी से multiply करते हैं और answer तक म minus 1 by 20, so this is minus 320, minus 320, और नीचे आगया है, minus 200, minus 400, यानि हमारे पास answer आगया है, 640 upon 20, और यहाँ आगया है, 600 upon 20, तो ध्यान से देखे, ऊपर जो value आ रही है, वो 32 आ रही है, और नीचे जो value आ रही है, वो 30 आ रही है, यानि x जो है, वो 32 है, यानि number of children जो है, वो 32 है, और y हमसे पूछा नहीं है, लेकिन y ऐसा byproduct आ गया है, कि शायद हो सकता है, अगले parts में पूछा जाए, तो हमारे पास y की value भी है, कि 30 rupees दिया गया होंगे, 32 children को, तो यहाँ फिलहाल चेक करते हैं, देखते हैं, तो x की value यहाँ पर दिख रही है, 32 यानि option D जो है, वो एक perfect option है, अब आगे बढ़ते हैं, fourth part की तरफ, और जिस चीज के लिए हम बात कर रहे थे हैं, वही पूछ लिया गया, how much amount is given to each child by SEMA, और वो हमने ऐसा working यहाँ already करा हुआ है, वरना आप यहाँ पर x को eliminate करते हैं जल्दी से, और y find कर लेते हैं, और हमारे पास जो value आ रहे है, वो 30 rupees, यानि y की value 30 आ रहे है, तो क्या यहाँ पर कोई answer है, जी हाँ, B जो है, option B, देखें कितनी जल्दी से इसका answer आ गया हमारे पास, सबसे कम time लगा होगा, और यहाँ option B जो है, वो answer आ गया है, अब देखें आखरी part की तरफ चलते हैं, आखरी part क्या बोड़ रहा है, आखरी part कह रहा है, that how much amount SEMA spends in distributing the money to all the students of orphanage, कि कितना amount उसने use करा है, donate करने में या distribute करने में उन students को, तो आइए इसके लिए पुराने page पर चलते हैं, और यह देखें, यह वो amount है, actually मैं x into y, तो यह वो amount है, तो आप बढ़ी असानी से पता लगा सकते हैं, x की value हमारे पास कितनी आई है, x की value आई है हमारे पास 32 और y कितना आया है, 30 तो जैसे ही हम x into y निकालेंगे, यानि 32 into 30, तो 960 रुपीज आना चाहिए answer, तो यहाँ चेक करते हैं, तो आपने पता लगा लिया होगा, 960 यानि option B जो है वो एक correct option है, इन सारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share करा करो, यानि आप अपना जो part है कि जिसकी वज़े से दूसरों को फाइदा हो सके, वो अच्छी तरह से निभा दिया करो, इन पर भी अच्छे से notes बनाओ, जितने और case studies के questions हैं, उनको भी अच्छे से करिएगा, इसके अलावा हमारे साथ guided course में आना चाहते हैं, या फिर throughout हमारे सा आपको अच्छे से अच्छा guide कर देगी, बच्चों अगर इस channel को अभी तक subscribe नहीं करा, तो subscribe करिए और share करिए, इस channel के बारे में support करिए, ताकि हम अच्छे से अच्छे videos के साथ आप तक आते रहें